नमस्कार, वन इंडिया में आपका स्वागत है। मेरा नाम अविनाश है। भारतीय टेस्ट उपकप्तान Ajinkya Rahane इंग्लैंड दौरे पर जाएंगे और इनसे बड़ी उम्मीद होगी। इंग्लैंड दौरा हर खिलाड़ी की परीक्षा लेता है। अगर आप इंग्लैंड में रन बनाते हैं तो बेहतर बल्लेबाज माने जाते हैं। घूमती गेंदों के सामने बल्लेबाज अक्सर गच्चा खा जाते हैं। स्विंगिंग कंडीशंस में खेलना आसान नहीं होता है और इन कंडीशंस में Ajinkya Rahane ने खुद को साबित भी किया है। इंग्लैंड में रहाणे ने एक सौ लगाया है और चार पचासा, लेकिन रिकॉर्ड बेहद ही ख़राब है। महज उनतीस का बैटिंग एवरेज, बीस टेस्ट पारियों में मात्र पाँच सौ छप्पन रन। ये साबित करता है कि रहाणे इंग्लैंड की धरती पर संघर्ष करते हैं, बावजूद इसके उन्हें विदेशों में सबसे बेस्ट बल्लेबाज माना जाता है। अब विश्व टेस्ट चैंपियनशिप का फाइनल मैच यहीं पर खेला जाना है, Southampton का मैदान और ओवरकास्ट कंडीशंस में ट्रेंट बोल्ट और Tim Southee को खेलना है। बहुत मुश्किल काम है। आंकड़े हम आपको बताते हैं कि बोल्ट से कहीं ज़्यादा Tim Southee ने Ajinkya Rahane को परेशान किया है। आपको जानकर हैरानी होगी कि Tim Southee की एक सौ दस गेंदों पर मात्र चौबीस रन ही Ajinkya Rahane बना सके हैं। इस दौरान उनका स्ट्राइक रेट बाईस का रहा है, जबकि दो ही चौके मार सके हैं। ये रहाणे का किसी भी गेंदबाज के खिलाफ सबसे बेहद ही घटिया रिकॉर्ड है। हालांकि बोल्ट के खिलाफ भी रहाणे का बल्ला नहीं चला है और अगर हम Southampton में होने वाले मैच से पहले इस ग्राउंड पर रहाणे के रिकॉर्ड पर नज़र डालें तो पता चलता है कि रहाणे ने तीन पचासा Southampton में लगाया है, छप्पन का एवरेज रहा है। चार पारियों में एक सौ अड़सठ रन Southampton में रहाणे बना चुके हैं, जो कि औसतन रिकॉर्ड है। ऐसे में न्यूजीलैंड के गेंदबाज खासकर Tim Southee Rahane से मैच के दौरान कई सवाल पूछने वाले हैं। पिछले न्यूजीलैंड दौरे पर रहाणे बुरी तरह से फ्लॉप साबित हुए थे। दो मर्तबा साउदी ने आउट किया था और इससे पहले दो हज़ार चौदह में भी दो मर्तबा साउदी ने ही रहाणे को आउट किया था। हालांकि अच्छी बात यह है कि Ajinkya Rahane ने हाल में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ अच्छा खासा रन बनाए हैं, उससे कॉन्फिडेंस मिला होगा। साथ ही विश्व टेस्ट चैंपियनशिप में रहाणे भारत की तरफ से सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाज हैं। इस खबर में बस इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए बने रहिए वन इंडिया के साथ।